हे एवरीवन, हम लोग NITRIC ACID चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं। तो NITRIC ACID का फॉर्मूला क्या होता है? NITRIC ACID का फॉर्मूला होता है एच एन ओ थ्री। इसका मॉलिक्यूलर मास कितना होता है? 63। इसका स्ट्रक्चरल फार्मूला क्या होता है? स्ट्रक्चर इसका कैसा होता है? ऐसा होता है। और यहाँ पे नाइट्रोजन जो है उसका वैलेंसी होता है 5। वैसे हम लोग जो नाइट्रोजन का वैलेंसी पढ़ रखे हैं वो है 3, लेकिन इस केस में नाइट्रोजन का वैलेंसी होता है 5। हाँ, तो यहाँ वैलेंसी 5 क्यों है? वैलेंसी क्या होता है कि बॉन्ड फॉर्मेशन में कितना इलेक्ट्रॉन पार्टिसिपेट कर रहा है। तो यहाँ पे नाइट्रोजन का एक इलेक्ट्रॉन पार्टिसिपेट कर रहा है, यहाँ दो इलेक्ट्रॉन पार्टिसिपेट कर रहा है, और यहाँ पे कोऑर्डिनेट बॉन्ड फॉर्म हो रहा है, यानी कि नाइट्रोजन अपना दोनों इलेक्ट्रॉन ऑक्सीजन के साथ शेयर कर रहा है। तो यहाँ पे भी नाइट्रोजन का दो इलेक्ट्रॉन पार्टिसिपेट कर गया, यानी टोटल 5 इलेक्ट्रॉन नाइट्रोजन का पार्टिसिपेट कर गया है, इसलिए यहाँ वैलेंसी 5 है। अब NITRIC ACID, यहाँ इंट्रोडक्शन में NITRIC ACID कैसे कैसे स्टेट में पाया जाता है, तो फ्री स्टेट में पाया जाता है और ये फ्री स्टेट में रेन वाटर में पाया जाता है। कंबाइंड स्टेट में भी ये पाया जाता है, चाइल्ड साल्ट पीटर या फिर कैल्शियम नाइट्रेट, पोटेशियम नाइट्रेट में। अब formation of NITRIC ACID in atmosphere, ये एक ऐसी इंट्रोडक्शन ही है, समझ लेते हैं हम लोग, बस ऐसे एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन दे रहा है कि देखो क्या होता है कि एटमॉस्फेयर में नाइट्रोजन ऑलरेडी प्रेजेंट होता है, ऑक्सीजन ऑलरेडी प्रेजेंट होता है। जब लाइटनिंग होता है, यानी जब बादल कड़कता है, तो बहुत हाई टेम्परेचर 3000 डिग्री सेंटीग्रेड के आसपास का टेम्परेचर मिल जाता है और नाइट्रोजन ऑक्साइड का फॉर्मेशन होता है। एटमॉस्फेयर में ऑक्सीजन तो ऑलरेडी प्रेजेंट है ही, फिर ये जो नाइट्रोजन ऑक्साइड बना है ये ऑक्सीजन के साथ कंबाइन करके नाइट्रोजन डाइऑक्साइड फॉर्म करता है। फिर ये जो नाइट्रोजन डाइऑक्साइड है, अब लाइटनिंग हो रहा तो उसमें बारिश भी होगा, तो बारिश का पानी के साथ और ऑक्सीजन जो ऑलरेडी प्रेजेंट है उसके साथ मिलके NITRIC ACID का फॉर्मेशन कर देता है। तो इस, ये जो प्रोसेस है ये काफ़ी कम अमाउंट में होगा, क्योंकि जब लाइटनिंग जहाँ पे होगा वहीं पे ना ये नाइट्रोजन ऑक्साइड फॉर्म होगा। लेकिन जो, जो अभी इंडस्ट्रियलाइजेशन इतना बढ़ गया है, डायरेक्टली एन ओ टू गैस कोई कोई इंडस्ट्री अगर रिलीज कर रहा है तो उसमें क्या होगा, सिर्फ पानी का ज़रूरत पड़ेगा, जैसे ही बारिश होगा NITRIC ACID फॉर्म हो जाएगा, है ना। और ये एसिड रेन का एक बड़ा रीज़न है। अब हम लोग आते हैं, अब ये थोड़ा दूसरा चीज़ बोल रहा है, fixing of atmospheric nitrogen. Class ninth का बायोलॉजी में हम लोग नाइट्रोजन फिक्सेशन के बारे में पढ़े थे बायोलॉजी में। तो इसमें क्या होता है कि एटमॉस्फेयर में जो फ्री नाइट्रोजन प्रेजेंट होता है उसको प्लांट्स यूजफुल नाइट्रोजन कंपाउंड में कन्वर्ट किया जाता है सॉइल में, जिसको प्लांट यूज़ करता है, ठीक है। ये जो एसिड है NITRIC ACID, इसको हम लोग एक्वा फोर्टिस नाम से भी जानते हैं, जिसका मतलब होता है स्ट्रॉन्ग वाटर, ठीक है। तो ये सब कुछ इंट्रोडक्शन वाला बात हुआ। अब मेन शुरू होता है laboratory preparation of NITRIC ACID, जहाँ से क्वेश्चन अब बनना शुरू होगा, ठीक है।
तो ये जो चैप्टर है, ये चैप्टर में जो सिलेबस है उससे बाहर से भी कुछ क्वेश्चन पूछ के रखा है, तो इसीलिए ये चैप्टर हम लोग को पूरा करना होगा। सिर्फ सिलेबस में लिखा हुआ चीज़ करने से नहीं होगा, क्योंकि क्वेश्चन सिलेबस से बाहर भी पूछ रखा है इस चैप्टर में। तो हम लोग ये चैप्टर पूरा करेंगे। तो लेबोरेटरी प्रिपरेशन, लैब में प्रिपेयर अगर हम लोग को NITRIC ACID करना है तो उसके लिए हम लोग को क्या क्या रिएक्टेंट चाहिए। पहला सबसे इंपॉर्टेंट, हम लोग को कंसनट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड चाहिए ही चाहिए। कंसनट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड के साथ हम लोग या तो पोटेशियम नाइट्रेट यूज़ कर सकते हैं या तो सोडियम नाइट्रेट यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। अब इसका प्रोसीजर क्या है, इसको हम लोग करेंगे कैसे? तो इसको हम लोग ऐसे करेंगे कि हम लोग, आ, पोटेशियम नाइट्रेट या फिर सोडियम नाइट्रेट जितना लेंगे उतना ही हम लोग सल्फ्यूरिक एसिड भी लेंगे, क्योंकि सल्फ्यूरिक एसिड लेना तो कंपलसरी है। उसके साथ हम लोग जो भी लें, पोटेशियम नाइट्रेट लें या सोडियम नाइट्रेट लें, दोनों को हम लोग को इक्वल पार्ट में लेना होगा, ठीक है। यानी कि अगर 50% सल्फ्यूरिक एसिड तो 50% सपोज यहाँ पे हम लोग पोटेशियम नाइट्रेट ले ले रहे हैं। अब यहाँ पे जो हम लोग इसको इस वाले फ्लास्क में रख के हीट करेंगे, ठीक है। और हीट करेंगे हम लोग 180 से 200 डिग्री सेंटीग्रेड के बीच में, 200 डिग्री सेंटीग्रेड के ऊपर नहीं जाएँगे। सल्फ्यूरिक एसिड जो होता है वो वोलाटाइल होता है नेचर में, सॉरी नॉन वोलाटाइल होता है नेचर में सल्फ्यूरिक एसिड। जो NITRIC ACID है वो होता है वोलाटाइल नेचर में। तो यहाँ पे दो अलग-अलग नेचर का हम लोग को एसिड देखने को मिल रहा है, सल्फ्यूरिक एसिड जो कि नॉन वोलाटाइल है, मतलब जो आसानी से नहीं उड़ेगा, और NITRIC ACID जो वोलाटाइल है जो उड़ जाएगा, ठीक है। तो अब यहाँ पे हम लोग इसको हीट करेंगे तो क्या रिएक्शन होने वाला है। यहाँ पे NITRIC ACID, यहाँ पे सल्फ्यूरिक एसिड का हम लोग पोटेशियम नाइट्रेट से रिएक्शन करवाए हैं बिलो 200 डिग्री सेंटीग्रेड, तो यहाँ पे NITRIC ACID का फॉर्मेशन हो रहा है, ठीक है। या फिर हम लोग अगर सोडियम नाइट्रेट के साथ भी कंसनट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड का रिएक्शन करवाते हैं तो NITRIC ACID का फॉर्मेशन होता है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे हम लोग क्या पढ़े हैं, यहाँ पे हम लोग पढ़े कि NITRIC ACID volatile होता है। ये जो NITRIC ACID बना ये उड़ जाएगा, उड़ने में जब ये गैस के फॉर्म में होता है तो इसका ब्राउन कलर होता है। फिर ये ब्राउन कलर जब यहाँ आएगा और यहाँ पे हम लोग देख रहे हैं कि इस फ्लास्क को ठंडा किया जा रहा है, यानी कि ये गैस जो है लिक्विड में कन्वर्ट होगा, तो यहाँ NITRIC ACID लिक्विड में कन्वर्ट हो जाएगा। और जब ये लिक्विड में कन्वर्ट होगा तो ये येलोइश कलर का होगा। तो इसमें कलर क्यों आ रहा है, ठीक है। ये जो लिक्विड हल्का येलोइश, लाइट येलोइश कलर का आ रहा है, इसका कलर क्यों आ रहा है, जबकि pure acid, pure NITRIC ACID colourless होता है, ठीक है। लेकिन जो लैब में हम लोग प्रिपेयर कर रहे हैं उसका स्लाइटली येलो कलर आ जा रहा है। ये स्लाइटली येलो कलर इसीलिए आ रहा है क्योंकि यहाँ पे नाइट्रोजन डाइऑक्साइड गैस का भी फॉर्मेशन हो रहा है, जो कि नाइट्रोजन डाइऑक्साइड जब गैस के फॉर्म में रहेगा तो वो रेडिश ब्राउन कलर, जो इनिशियल हम लोग ब्राउन कलर देखे थे वो नाइट्रोजन डाइऑक्साइड गैस की वजह से हो रहा था, लेकिन जब ये लिक्विड में कन्वर्ट होगा तो ये ब्राउन कलर येलो कलर में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। अब ये नाइट्रोजन डाइऑक्साइड आ कहाँ से रहा है? जो NITRIC ACID फॉर्म हो रहा है, ठीक है, वही उसी में से कुछ अमाउंट ऑफ NITRIC ACID टूट के NO2 वही फॉर्म कर रहा है, ठीक है। इसके वजह से ये, अ, NITRIC ACID जो टूट रहा है और NO2 form कर रहा है वो येलोइश कलर दे रहा है, ठीक है, लिक्विड में। और गैस जब रहेगा तो कौन सा कलर देगा? रेडिश ब्राउन कलर देगा, ठीक है। अब बात आता है कि इसको हम लोग प्योर कैसे करेंगे, मतलब ये येलो कलर हम लोग रिमूव कैसे करेंगे। तो दो तरीका है। पहला तो हम लोग ये जो न-, हम लोग को मिला है लिक्विड येलो कलर का, उसमें से हम लोग ड्राई एयर पास करवा दें या CO2 को पास करवा दें। तो ये दोनों क्या करता है, ये दोनों नाइट्रोजन डाइऑक्साइड को निकाल लेता है वार्म एसिड्स में से, ठीक है। तो इस तरीके से हम लोग NO2 निकाल सकते हैं, या फिर एक और काम कर सकते हैं, हम लोग एक्सेस ऑफ वाटर ऐड कर सकते हैं, ठीक है। तो एक्सेस ऑफ वाटर ऐड करेंगे तो क्या होगा, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड जो है वो डिसॉल्व हो जाएगा वाटर में। तो इस तरीके से भी हम लोग येलो कलर जो है वो रिमूव कर सकते हैं। अब एक इंपॉर्टेंट चीज़ आता है प्रिकॉशन, ठीक है, प्रिकॉशन से भी क्वेश्चन आता है। यहाँ पे तो एक बार रीज़न भी पूछा था कि बताओ क्यों हम लोग ग्लास एपरेटस ही यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे प्रिकॉशन में इसका आंसर दे रखा है कि ग्लास, हम लोग ये जो रिएक्शन पूरा कर रहे हैं उसमें हम लोग सिर्फ और सिर्फ ग्लास एपरेटस यूज़ करते हैं, क्योंकि जो NITRIC ACID होता है वो NITRIC ACID का जो वेपर होता है वो रबर और कॉर्क में अटैक कर देता है, ग्लास पे अटैक नहीं करता, इसलिए हम लोग ग्लास का एपरेटस यूज़ करते हैं। दूसरा प्रिकॉशन, हम लोग जो यहाँ पे कंसनट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड ले रहे हैं उसको हम लोग को कंसनट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड ही लेना है, हम लोग HCl नहीं ले सकते, कंसनट्रेटेड HCl नहीं ले सकते। क्यों? क्योंकि हम लोग जान रहे हैं जो प्रोडक्ट बन रहा है NITRIC ACID वो वोलाटाइल है और HCl भी वोलाटाइल होता है। दोनों का दोनों अगर वोलाटाइल रहेगा तो जो प्रोडक्ट हम लोग को मिलेगा उसमें HCl भी मिल जाएगा तो दिक्कत हो जाएगा। इसीलिए हम लोग यहाँ पे कंसनट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड ही यूज़ करेंगे, HCl use नहीं करेंगे। अब टेम्परेचर, टेम्परेचर हम बोले थे कि 200 डिग्री सेंटीग्रेड से बाहर नहीं जाना चाहिए, क्योंकि 200 डिग्री सेंटीग्रेड से ऊपर अगर गया तो सोडियम सल्फेट का फॉर्मेशन होगा। ये चीज़ हम लोग इस तरीके का रिएक्शन हम लोग पहले भी चैप्टर में देख चुके हैं कि जब 200 डिग्री सेंटीग्रेड से ऊपर जाता है तो सोडियम सल्फेट का फॉर्मेशन हो जाता है, और सोडियम सल्फेट जो होता है वो हार्ड क्रस्ट बनाता है और जो एपरेटस है उसका वॉल में स्टिक कर जाता है। तो एपरेटस का वॉल में स्टिक कर जाएगा तो उसको रिमूव करने में दिक्कत होगा, इसीलिए हम लोग ट्राई करते हैं कि 200 डिग्री सेंटीग्रेड से नीचे ही टेम्परेचर रखें, ठीक है। तो ये देखो 200 डिग्री सेंटीग्रेड से ऊपर जाने से सोडियम सल्फेट का फॉर्मेशन हुआ, जो कि हार्ड क्रस्ट फॉर्म करेगा, ठीक है, हायर टेम्परेचर पे। दूसरा क्या नुकसान हो सकता है हायर टेम्परेचर का? हायर टेम्परेचर जो है वो ग्लास एपरेटस को डैमेज भी कर सकता है, ठीक है। द हायर टेम्परेचर क्या क्या कर सकता है? ये ग्लास एपरेटस को डैमेज कर सकता है पहला। दूसरा ये क्या कर सकता है कि NITRIC ACID जो है उसको डिकम्पोज कर सकता है, यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा NO2 फॉर्म कर देगा, ठीक है। ज़्यादा से ज़्यादा NO2 फॉर्म करेगा तो दिक्कत हो जाएगा। तीसरा क्या होता है हायर टेम्परेचर में कि फ्यूल का वेस्टेज हो रहा है। तो ये तीन पॉइंट है, इसीलिए हम लोग टेम्परेचर 200 डिग्री सेंटीग्रेड से नीचे रखते हैं। उसके बाद मैन्युफैक्चर, ये अभी तो हम लोग लेबोरेटरी प्रिपरेशन देखें NITRIC ACID का। उसके बाद फिर हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे ऑसवाल्ड का प्रोसेस कि कैसे ऑसवाल्ड प्रोसेस से हम लोग NITRIC ACID का फॉर्मेशन करते हैं। इसमें तीन स्टेप हम लोग देखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे इस लेक्चर को बंद करते हैं। Okay, bye.